आलेलुया स्वागत है आप सम्का मेरी वविशवाणियों की पुस्तक में तो आईए हम आज के पवित्र वचन को पढ़ेंगे जो कि परमेश्वर के दास प्रेजित अंकुर यूसुफ नरूला जी के द्वारा लिखा गया है जरूरत मंदों के लिए प्रार्चना करें जैसा कि मत्य की कुस्तक अध्याए 5 उसकी 40 आयत में लिखा है और यदि कोई तुछ पर नालिश करके तेरा कुर्टा लेना चाहे तो उसे दोहर भी ले लेने दे मेरे प्रियम बाइबल में लिखा है कि जिसके पास दो कुर्टे हो वो एक उसको दे जिसके पास एक भी नहीं है और जिसके पास दो वक्त की रोटी हो वो एक वक्त की उसको दे जिसके पास एक भी वक्त की रोटी नहीं है और परमेश्वर ने ये भी कहा कि अपने पडोसी के साथ अपने समान प्रेम करो मेरे प्रियों आपका पडोसी वही नहीं है जो आपके साथ रहता है आपका पडोसी वो भी है जो जरूरत मंद है और गरीब है जब आप उनकी मदद करते हैं तो परमेश्वर आप से खुश होता है जैसे ही आप उनकी जरूरतों को पूरा करते हैं तो परमेश्वर आपकी जरूरतों को पूरा करते हैं परमेश्वर आपके बंद रास्तों को खोड़ते हैं आपको आशिशित करते हैं मेरे प्रियों। बाइबल में ये भी लिखा है कि अपना दश्माच लेकर परमेश्वर के घर में आएं। और परमेश्वर आपको कभी भी गरीब नहीं रहने देगा। परमेश्वर के घर में जो भी आप बोएंगे वही आप काटेंगे। लेकिन कई बार परमेश्वर आपके पास जरूरत मन को भीजता है परमेश्वर चाहता है कि आप उसकी मदद करें इसलिए परमेश्वर उस वेक्ति को आपके पास भीजता है लेकिन आप उसकी मदद नहीं करते आप ये सोचते हैं कि हमने तो सिर्फ परमेशुर के घर में ही बोना है लेकिन प्रभू येशु मसी भी गरीबों की और जरूरतमंदों की मदद करते थे और हमें भी प्रभू येशु मसी के जैसा अपना सुभाव बनाना चाहिए और जब भी जरूरत मन की मदद करें तो ये बोलें कि मुझे तुम्हारे पास प्रभु येश्यो मसी ने भेजा है तुम्हारी मदद करने के लिए मेरे प्रियों मैं जानता हूँ कि आप ये सोच रहे होंगे कि हम एक गरीब की मदद पैसे के साथ करेंगे तो फिर आप प्रभु के घर में कैसे बोएंगे आप सिरफ पैसे के साथ ही मदद नहीं कर सकते आप अगर किसी के पास कपड़े नहीं हैं उसको कपड़े लेकर दे सकते हैं अगर कोई भूखा है उसे आप रोटी खिला सकते हैं इसी तरह आप उसके मदद कर सकते हैं जरूरत के मताबिक आप लोगों की मदद कर सकते हैं जब आप दूसरों की मदद करेंगे तो आप अपने अंदर एक अलग ही शांती को महसूस करेंगे इसलिए दूसरों की मदद करें क्योंकि वचन हमें यही सिखाता है कि दूसरों की मदद करें और जब आप ऐसा करते हैं तो आप परमेश्वर के वचन को पूरा करते हैं और अपने आशीश को पाते हैं इस वचन के द्वारा परमेश्वर आपको आशिशित करें आमें आईए परमेश्वर के दास के दौरा लिखे गए इस अंगीकार को आप मेरे साथ एक मन होकर करें सर शक्तिमान परमेश्वर इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ जो आज आपने मुझे दिया है पिता मैं अंगिकार करता हूँ कि मैं आपके वच्चनों के नुसार जरूरत मंदों की मदद करूँगा और आपके नाम को उंचा करूँगा प्रभी येश्यु मसी के नाम में आमीन बर्मेशर आप सर्व को आज के वच्चन के उपर मनद करने के दौरा आज इशित करें आमीन